Hello friends, welcome to my channel. आज हम जानेंगे Cervical स्पॉन्डिलाइटिस के बारे में, या जिसे Cervical ओस्टियोआर्थराइटिस भी बोला जाता है। साथ ही साथ मैं आपके साथ इसके सिम्टम शेयर करूंगी, कौन कौन सा ऐसा एरिया है जहां पेन होती है, पेन के सर्कमस्टेंसेस क्या हैं, किन किन एरिया को ये अफेक्ट करता है और इसके कॉमन सिम्टम्स क्या होते हैं जो लोगों में देखे जाते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरा चैनल देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.
Cervical spondylitis को Cervical ओस्टियोआर्थराइटिस भी बोला जाता है। ये वो कंडीशन होती है जिसमें इन्वॉल्व होते हैं बहुत ज़्यादा चेंजेस हमारे बोन में, हमारी डिस्क में और हमारे जो भी नेक के जॉइंट्स होते हैं उसमें। ये वो चेंजेस होते हैं जिसमें normally wear and tear ageing के अकॉर्डिंग होता है। विद एज डिस्क जो होती है हमारी Cervical स्पाइन की, वो ग्रेजुअली ब्रेक डाउन हो जाती है। फ्लूइड जो होता है उसका वो लूज़ हो जाता है और बिकम ये स्टिफ हो जाती है, अकड़ावट इसमें बहुत ज़्यादा आ जाती है। सिम्टम्स जो इसमें देखे जाते हैं वो है टिपिकली अपेयर होता है अडल्टहुड में ही, रिड्यूस हो जाती है स्पाइन की फ्लेक्सिबिलिटी। रिज़ल्ट क्या होता है कि पोस्चर हमारा जो है वो हंच्ड फॉरवर्ड हो जाता है, सी पोस्चर बन जाता है। पेन होती है हमारी बैक में। ऑल्सो जो जॉइंट्स जो है वो कॉमन फैक्टर है, जॉइंट्स में बहुत ज़्यादा पेन होता है। पीपल जो है वो एक्सपीरियंस करते हैं कि पेन होती है उनको इन इन एरियाज़ में, लाइक एंकल में, आइज़ में भी पेन होती है, स्ट्रेन पड़ता है बहुत ज़्यादा। हील्स में, जब हील्स में बहुत ज़्यादा पेन होती है तो हील्स क्रैक करना स्टार्ट हो जाती हैं। हिप्स में भी सीवियर पेन होता है। जॉइंट्स में जो है वो स्वीट पेन होता है, लोअर बैक में पेन होता है, मिडल बैक में, नेक में जो है वो स्टिफनेस आ जाती है और बहुत ज़्यादा पेन होता है। एंड शोल्डर में पेन सर्कमस्टांसेस होते हैं इसके। ये अक्कर होता है जब हम रेस्ट करते हैं। पेन टाइप होता है इसका, ये पेन होती है ये अर्थराइटिक, और विजुअली जो है विज़न जो है वो ब्लर्ड हो जाता है। और सेंसिटिविटी टू लाइट, जब भी हम लाइट में जाते हैं तो आइज़ ओपन नहीं कर पाते क्योंकि आइज़ में स्ट्रेन पड़ता है ड्यू टू ओस्टियोआर्थराइटिस। आइज़ में इन्फ्लेमेशन हो जाती है, ये अफेक्ट करता है मिडल लेयर को, जिसकी वजह से रेडनेस हो जाती है। Next one is joints, dysfunction हो जाता है बैक जॉइंट में, जिसकी वजह से स्टिफनेस होती है और नॉर्मल मोबिलिटी नहीं हो पाती। और जो इसके ऑल्सो कॉमन सिम्टम्स हैं जो पीपल में देखे जाते हैं वो होते हैं बोन टिश्यू फॉर्मेशन और फटीक हो जाती है बहुत ज़्यादा, हंच्ड हो जाती है बैक, जिसे आप स्ट्रेट पोस्चर में रखना जो है वो पॉसिबल नहीं हो पाता।
इनफ्लेम टेंडन हो जाती हैं, इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ हो जाती है, फिज़िकल डिफॉर्मिटी होती है और स्लीप डिसऑर्डर हो जाता है, जिसे नींद जो है वो आपको ब्रेक पार्ट्स में आती है। जैसे 5 आवर की नींद अगर आपको चाहिए 6 आवर्स की, तो आपको 1 आवर के लिए नींद आती है, उसके बाद जो है वो स्लीप डिस्टर्बेंस हो जाती है। I hope आपको ओस्टियोआर्थराइटिस के सिम्टम्स और जो मैंने आपके साथ शेयर किया है वो आपको समझ आ गया हो। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं और आपके लिए हेल्पफुल रहते हैं और आप मेरे वीडियो से कुछ सीखते हैं तो मेरे चैनल को सपोर्ट करें, ताकि मैं आपके लिए ऐसे और भी एजुकेशनल वीडियो ला सकूं। और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। स्टे हेल्दी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.